Chapter two के अंदर अब हम Design की तरफ जाएंगे और उसमें सबसे पहले हम ये देखेंगे कि Design Drawings किस तरीके से दिखती हैं और उसके अंदर क्या-क्या डिटेल्स हमें देनी होती है। तो ये एक, एक ड्राइंग है हमारे पास। इसमें इस ड्राइंग को हम कहते हैं Plan, Plan एंड Profile. इसमें ये पार्ट Plan है और ये पार्ट Profile है। इसके अलावा भी कुछ Drawings होती हैं उसमें, जैसे Structural Drawings हो गई जिसमें स्ट्रक्चर डिटेल्स होंगी Rails की और हर एक फास्टनर्स की, हर चीज़ की डिटेल्स होंगी। लेकिन वो Structural Engineering का पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होती है। ये Railway Engineering के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट ड्राइंग है वो ये Plan एंड Profile ड्राइंग होगी। तो सबसे पहले ये Plan को अगर हम लोग जूम करके देखें तो ये इस तरीके से Plan दिखता है। Plan असल में टॉप व्यू होता है हमारे स्ट्रक्चर का, Infrastructure का टॉप व्यू है। तो ये ऐसा है जैसे आप इसको टॉप से देख रहे हो, बर्ड आई व्यू से देख रहे हो। तो इसमें हमारा Railway ट्रैक होता है, ये बीच में जो लाइन जा रही है, और उसके बाद ये उसके एज हैं और ये Embankment है। अब अगर हम ये एज्यूम करें कि Railway ट्रैक जो है वो आ, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल एक Railway ट्रैक है, अब उसको एक Railway ट्रैक है या दो Railway ट्रैक हैं तो उनको मुझे सिर्फ एक लाइन से शो करना है, जैसे ये एक लाइन जा रही है तो वो कौन सी लाइन होगी जिससे मुझे शो करना होगा, क्योंकि Railway तो मतलब ट्रैक तो उसका काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, तो उसको किस एक लाइन से शो करा जाए। तो ये अगर आप इसको देखें, ये अगर एक Railway ट्रैक है तो उसकी जो सेंटर लाइन है उसको हम यूज़ करेंगे एज अ Alignment. तो इधर जो Alignment शो हुई हुई है, यानी ये एक सिर्फ ये एक लाइन है जो कि Railway ट्रैक को पूरे को शो कर रही है। तो उस एक लाइन को हम हमें चूज़ करना होता है कि वो लाइन कौन सी हो, तो वो ट्रैक की सेंटर लाइन होगी और उस ट्रैक की सेंटर लाइन को हम Alignment लेंगे। इसी तरह अगर डबल ट्रैक होता इस तरह से तो उसकी सेंटर लाइन ये होती। तो ये लाइन ड्राइंग के अंदर पूरे ट्रैक को शो करेगी, यहाँ से यहाँ तक जो है वो इसी चीज़ को शो कर रही होगी। तो ये Alignment हमारी आ गई जो सेंटर लाइन को शो कर रही है ट्रैक के। ये एज है, ये दोनों दोनों तरफ वाले एज है, और उसके बाद फिर ये जो आ रही है ये Embankment कहलाती है।
Embankment फॉर Cut और ये Embankment फॉर Fill है। अब ये पता कैसे चल रहा है कि कौन सी Cut वाली कौन सी Fill वाली है, तो वो अभी आगे चल के पता चलेगा। और वैसे हैचेस से भी अलग अलग आइडेंटिफाई हो जाती हैं, तो इनको भी आगे देखते हैं Cut की कैसी Embankment होती है और Fill की क्या Embankment होती है और ये होती भी क्या है Embankment. इसके अलावा Contours हैं हमारे, ये नेचुरल ग्राउंड को शो कर रहे होते हैं कि नेचुरल ग्राउंड अभी जैसे इससे पता चल रहा है 280 270, मतलब इधर ऊंचाई है, आस्ता आस्ता ढलान आ रही है इस तरीके से। और इधर भी ये लिखा हुआ है, ये वलोने लिखा हुआ है, इटालियन में इसका मतलब होता है वैली, तो ये वैली है, तो ये नीचे, ये ऐसे जा रही है नीचे से और ऊपर से ट्रैक गुजर रहा है। ये ऐसी है जैसे आप हाईवे पे जा रहे हो और ऊपर से कोई ब्रिज गुजर रहा हो, तो यहाँ ये Fill वाला Embankment आएगी क्योंकि ऊंच ऊंची जगह है। Embankment के बारे में भी डिस्कस करते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि ये बिल्कुल सीधी लाइन नहीं है, curves भी हैं। तो इस ज़ाहिर curves है तो इसका Radius भी होगा, तो ये Radius गिवन है, 400 का Radius है, ये दो लाइन जो गिवन है, ये यहाँ से स्टार्ट हुआ एक और 400 का कर्व, फिर ये सीधा गया, फिर यहाँ से एक और कर्व स्टार्ट हुआ। इसकी वैल्यू गिवन नहीं है इस वाले कर्व की, ये लिखा हुआ 400 कर्व, ये भी 400 वाला है। फिर ये सीधा गया, फिर ये 400 का कर्व, तो नॉर्मली 400 400 का कर्व है, यहाँ 300 का कर्व दिया हुआ है। तो ये डिटेल्स, इस टाइप की डिटेल्स होती है, मतलब Contours हमारे पास होते हैं, Radius curves के Radius होते हैं, Alignment होगी मेन चीज़ कि भाई ट्रैक का सेंटर क्या है, Alignment से शो हो रहा होगा, और एम्बैंकमेंट्स हमें शो हो रही होती हैं। <clears throat> नीचे इसका स्केल गिवन होता है। तो इस तरीके से ये हमारी ये Plan शो होता है और इसमें जो सेंट्रल लाइन है वो Alignment जो है वो सेंट्रल लाइन होती है ट्रैक की। दूसरा Plan के अलावा जो दूसरी ड्राइंग है जो Plan के साथ ही होती है वो है Profile है। जिस तरह Plan हमारा टॉप व्यू होता है तो Profile असल में अगर इसको मैं थोड़ा जूम करके दिखाऊं, Profile ये Profile है, तो ये ये Profile बनी हुई है ट्रैक की। तो Profile क्या होता है कि जैसे आपकी ये सेंट्रल लाइन है, ठीक है, आप अगर इसको इस साइड से देख रहे हो, यानी इसको इस तरीके से देख रहे हो, इस व्यू से देख रहे हो, तो वो आपकी जैसे ये आपकी ये अगर इस व्यू से आप देख रहे हो तो वो आपको वो Profile शो कर रहा होगा। यानी अगर मैं इसको उस तरफ से देख रहा हूँ तो ये जो लाइन जो ये जो शो हो रही है ये इसकी Profile शो हो रही है अगर मैं इस तरफ से देख रहा हूँ। लेकिन अगर आप गौर करें ये जो है तो इसमें तो काफ़ी सारी जगह है, मतलब उधर तो Profile में तो एक लाइन शो हो रही है, इधर तो ये भी है, फिर स्लीपर भी है। अगर इसको मैं इधर से देखूँ, Rails होती है, फिर स्लीपर होती है, फिर Ballast आता है, सब Ballast आता है। तो Alignment में जैसे हम सेंटर लाइन को चूज़ करते हैं तो Profile में किसको यूज़ करेंगे, इस Rails को चूज़ करेंगे, स्लीपर्स को शो कर रहे होंगे अपने, या Ballast को शो कर रहे होंगे।
तो हम क्या करते हैं कि Rails को चूज़ करते हैं। हम ये कहते हैं कि जो लाइन हम Profile में बनाएंगे वो Rail की लाइन होगी, और Rail के अंदर भी डिपेंड करता है ना कि बॉटम वाली को लेंगे, सेंटर को लेंगे या टॉप के लेंगे, तो हम टॉप की लेते हैं लाइन। मतलब Rail का सबसे जो टॉप लेवल जो है वो हमारा Profile में शो हो रहा होता है, और Plan में हमारा ट्रैक का ट्रैक की सेंटर लाइन शो हो रही होती है, जैसे पीछे पहले देखा हमने। तो Rail की जो सबसे टॉप टॉप लेवल है वो हमारा Profile में शो होता है। लेकिन यहाँ एक मसला है कि क्योंकि ट्रेन गुजरती है तो इसमें थोड़ा सा वक्त के साथ साथ डिप्रेशन आ जाता है। तो होता यह है कि वक्त के साथ डिप्रेशन आने की वजह से ये थोड़ा सा दब जाती है, तो ये कुछ अरसे बाद ये लाइन ऊपर ही रही थी, ट्रैक असल में थोड़ा सा नीचे ही हो जाता है दब के। तो conventionally यही कहा जाता है कि जब आप Plan Profile Drawing बना रहे हो तो लाइन बिल्कुल इसके टॉप की लाने ना लें, इसको 40 मिलीमीटर नीचे की तरफ लें, यानी हल्की सी नीचे की तरफ ये लाइन लो असल ट्रैक से 40 मिलीमीटर नीचे। तो वो ये है कि जब वो डिप्रेशन भी आएगा तो वो सही रहेगी, मतलब उतना ज़्यादा इतना फ़र्क नहीं आएगा उसमें। तो इस वजह से हम जो Profile में जो लाइन लेते हैं, ये जो Profile में ये जो लाइन लगी, ये लगी हुई है, ये असल में लेवल शो कर रही है Rails के टॉप लेवल का, लेकिन 40 मिलीमीटर उससे नीचे, ये वो लाइन है, ठीक है। अब इसमें हमारे पास curves हैं, इसमें भी हमारे पास देखो ये curve, ये जो curve, ये curve लगे हुए हैं इस जगह से ऐसे curve है, तो ये इसकी डिटेल्स दी हुई है, 400 का curve है, इस तरह अलग अलग इनके curve होते हैं। Vertical curve भी होते हैं, जैसे Plan में हमारे पास जो curve थे वो Horizontal curve थे, Profile में जो है वो हमारे Vertical curve शो होते हैं। इसके अलावा स्टेशंस भी शो होते हैं हमारे, Stationing भी शो, Stationing आप जो है इधर भी शो कर सकते हो, Plan में भी शो कर सकते हो, लेकिन इस इमेज में हमारा Plan में शो नहीं हुआ हुआ, Profile में शो हुआ हुआ, क्योंकि वैसे तो Plan Profile एक साथ ही शो होती है, तो अगर आप भले इसमें शो कर दो या इसमें शो कर दो या दोनों में भी शो कर दो तो कोई मसला नहीं है, सही रहता है, दोनों में भी शो कर सकते हैं। तो ये हमारा अगर आप अच्छा इसमें अब, अब अगर मैं Embankment के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो Embankment के पॉइंट ऑफ व्यू से आ, वो ये है कि अगर आप Profile में देखें तो ये जगह Cut वाली Cut वाली जगह है, यानी ये जब ये बनेगी तो इसको ये पहाड़ सा छोटा सा डिलीट Cut करना पड़ेगा। तो आप इसमें Embankment देखें ये वाली, इस हिसाब इस इस इमेज को देख के पता चलता है कि ये Cut वाली Embankment होगी। इसी तरह यहाँ देखो, यहाँ Fill करना होगा तो ये जो Embankment बनी हुई है Fill वाली है। इसी तरह ये वैली वाली जो जगह है ये भी अब ये देखें ये Fill वाली जगह होगी। तो इससे अंदाज़ा हुआ कि Embankment का कौन सा है जो है टेक्सचर जो है वो Cut का है, कौन सा Fill का है। ना भी पता हो तो वो Profile से दिख जाता है। अच्छा, अब ये Embankment का हो सकता है वो कॉन्सेप्ट क्लियर ना हुआ हो कि Embankment क्या है, तो अभी इसको देख लेते हैं। Embankment हमारे पास दो तरीके की होती है, जैसे ये हमारा नेचुरल ग्राउंड है, तो हम ये कहते हैं कि हम हमने जब Design किया, Design कर रहे हैं हम अपनी Rail, हम कहते हैं कि इतनी ऊंचाई पे वो बनेगी Rail, तो हवा में तो नहीं बन सकती, हमें फिर क्या करना होता है, Fill करना होता है, यहाँ मिट्टी Fill करनी होती है। तो ये जो स्लोप हम गिराते हैं ये Embankment प्रोटेक्शन कहलाती है, ये Embankment कहलाती है। इसी तरह कभी-कभी हम गहराई में भी बना रहे होते हैं ट्रैक, तो उसमें फिर वो Cut में बन जाती है। तो वो डिपेंड करता है कि आप जब Design करते हो तो उस वक्त ग्राउंड की क्या सूरत हाल है, तो Fill में बनेगी या Cut में बनेगी, तो उस हिसाब से Cut का Embankment अलग बनता है, Fill, जैसे ये Fill का Embankment है और ये Cut का Embankment है, तो दो तरह के Embankment बनते हैं, या Fill का बनेगा या Cut का बनेगा। और इस तरह भी होता है कि एक साइड उसका Cut हो, दूसरा साइड उसका Fill बन जाए, ये भी बन सकता है। तो ये Embankment कहलाती है। तो अगर इसकी अगर Fill की एग्जांपल देखें तो ये जैसे अगर ये ट्रैक है, इसमें ये Embankment है Fill की। अब ये जो सेंट्रल लाइन है इसके अंदर, ये ये सेंट्रल लाइन बनी हुई, और ये जो एज है, दोनों तरफ जो एज जा रहा है वो ये एज है। और उसके बाद जो Embankment बनी हुई है, अगर हम Fill की Embankment देखें तो ये, ये Fill की Embankment के लिए ये इस तरीके से ये Embankment गिरी हुई है, ये नेचुरल ग्राउंड है और ये इतनी ऊंचा है और ये Embankment गिरी हुई है। तो हमें ये लाइन शो हो रही होती है, ये जो लाइन शो हो रही है ये, ये, ये लाइन है और ये हैच, ऐसी हैच बना हुआ है, ये जो लाइन है ऐसी बनी हुई है, टेक्सचर बना हुआ है इसका। तो हमें ये, ये लाइन शो हो रही होती है वो Embankment की। इसी तरह जैसे मतलब ये Fill का ये सेक्शन आ गया। इसी तरह अगर हम Cut का चेक करें तो जैसे ये Cut वाला पोर्शन है, इसमें जो सेंट्रल लाइन है वो ये सेंट्रल लाइन है, इसका जो एज है वो ये वाला एज बना हुआ है, और जो ये जो बना हुआ है Cut का Embankment की जो लाइन बनी हुई है वो असल में ये वाली लाइन है। तो इस तरीके से आप का जो ये Cut, ये, ये Cut के अंदर बना, हम, हम नीचे और ये ऊपर वाला ग्राउंड ऊपर की तरफ है। तो ये चीज़ आपको Plan में शो कर, कर रहे होते हैं, हम Embankment भी शो कर रहे होते हैं। तो ये Cut की Embankment थी। <clears throat> नेक्स्ट अब हमने ये Design Drawings हमने देख ली कि Design Drawings किस तरीके से होती है और उनको कैसे स्टडी किया जाता है, क्या-क्या चीज़ें हम इंक्लूड करते हैं। अब अगले पार्ट के अंदर हम मेन Design की तरफ जाएंगे और curves के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में इनका डिटेल में Design को पढ़ेंगे।